गुरुआर्देरात को सभा मुलायम सिंग यादव यूथ ब्रिगेट के राष्ट अध्यक्ष सिदार्थ सिंग का उद्रोला विदाहन सभा के प्रथम आगमन पर सपा कारेले उत्रोला में समा सेवी चकत सक सपानेता डॉक्टर एहसान खान के नेत्रित में विदाहन सभा अध्यक्ष महेश यादव वरिष्ट सपानेता हाजी शमीम महमद अबरार महमद उमर युवा सपानेता महफूज गनी समित उपस्तित तमाम सपाईयों ने फूल माला पहना कर उनका भविस्वागत किया मुलायम सिंग यादव अखिलेश यादव डॉक्टर एहसान खान जिल्दाबाद के गगन चुम्बी नारों से पूरा उत्रोला गोजोटा देर रात में कारेकरताओं की भारी भीड जूस्ट वा उत्सा देखकर यूद ब्रिगेट के र मगामी 2022 के विधानसवाच चुनाओं में उत्रोला विधानसवाच शेत्र से डॉक्टर एहसान खान को सपा का उमिद्वार बनाए जाने की पूर्जोर पैरवी की सिदार सिंग ने कहा कि आप लोगों की सभी बातों को राष्ट अध्रक्ष अखिलेश यादों तब पहुचाने का काम करेंगे उन्होंने सपा कारेकरताओं में विधानसवाच चुनाओं को लेकर जोश भरा कहा कि समाजवादी पार्टी गाउं के युवाओं को पार्टी में इसलिए जोड़ना चाती है क्योंकि इस पार्टी से जोड़कर युवावर्ग आगे बढ़ सकता है आज यूवाउं के सामने रोजगार की समस्या है यूवाउं का मन कुंठित हो रहा है सपा के सत्ता में आते ही यूवाउं को रोजगार दिलाने का पुरा प्रयास करेंगी सपा के उद्देश है कि गाउं में रहने वाला हर वर्ग महिला पुरुष मजदूर वा प्याउसाइक व्यक्तियों का उठान हो सके डॉक्टर अहसान खान ने सभी का आभार व्यक्त करते हुए कहा कि हम सब का एक लक्ष है उत्रप्रदेश में समाजवादी पार्टी की सरकार वा अखिनेश व्यादव को मुख्य मंत्री बनाने का पार्टी जिस किसी को भी टिकेट देगी उसको पूरे तन, मन और जी जान के साथ चुनावन नडाये जाए इसलिए हमें लडाई बहुत भी ठंग से लड़नी है कि अव्याब तंग्याव था में जार्टी को भी जाए घंग इंड लडाटी ऑनला गाहेhairald झाल